जब कोई बात बिगड़ जाए, जब कोई मुश्किल पड़ जाए। नमस्ते, जय श्री कृष्णा। स्वागत है आपका मेरे चैनल पर और मेरे छोटे से टेरेस गार्डन में, जहां मैं करती हूं ढेर सारे kabad se jugaad और बनाती हूं प्लांटर, सजाती हूं अपनी किचन को, अपने गार्डन को और अपने घर को। फिर से मैं आई हूँ ढेर सारे kabad को लेकर और करने वाली हूँ jugaad, बनाने वाली हूँ इसके खूबसूरत से प्लांटर। प्लांटर बनाने के क्रम में सबसे पहले मैं लेती हूँ यह सूप, जो कि बांस से बना हुआ होता है। डाला छठ में इसका प्रयोग होता है, ढेर सारे प्रसाद को भरा जाता है इसमें और सूर्य नारायण को चढ़ाया जाता है। तो यह सूप बहुत ही पवित्र माना जाता है, क्योंकि बहुत सारे धार्मिक अनुष्ठानों में इसका प्रयोग होता है, शादी विवाह में इसका प्रयोग होता है, पूजा में इसका प्रयोग होता है। तो डाला छठ के बाद अक्सर हमारे घर में यह सूप प्रायः बेकार पड़े होते हैं। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार बांस वंश का प्रतीक होता है और बांस के चीज़ों का इस्तेमाल पूजा में करने से हमारा घर संसार हरा भरा बना रहता है, परिवार में उन्नति रहती है और वंश में वृद्धि होती है। तो इसलिए इस बांस के सूप का खास महत्व होता है हमारे हिंदू धर्म में। मैं सबसे पहले क्या करती हूँ कि एक कपड़े का टुकड़ा लेती हूँ, सिंथेटिक कपड़े का यह टुकड़ा है। प्रयोग अक्सर gardening के काम में करती हूँ, पौधों को बांधने के काम में लाती हूँ इस कपड़े का। तो उससे गांठ लगा देती हूँ नीचे की तरफ, जिससे कि यह थोड़ा सा मजबूत हो जाए। इस सूप के दूसरे तरफ दोनों भागों को मिलाते हुए थोड़ा सा भी इसमें 19-20 का फर्क नहीं हो, अच्छे तरीके से एक साथ कर देने के बाद मैं इस पर एक गांठ लगा देती हूँ कपड़े की सहायता से, ताकि यहाँ पर अच्छे तरीके से बंध जाए और मजबूत हो जाए। अब मैं इसमें डाल रही हूँ चावल के पैकेट को। इस पैकेट को मैं पहले भी इस्तेमाल कर चुकी हूँ, इसमें टमाटर लगे हुए थे पिछली बार, अभी यह खाली था तो इसका उपयोग मैं कर रही हूँ फिर से इस प्लांटर को बनाने के लिए। इस पैकेट के ऊपरी भाग को मोड़ते हुए सूप के किनारों पर मैं उलट दी हूँ, ताकि सूप के ये जो किनारे हैं ये थोड़ा सा अच्छा लगे दिखने में और थोड़ी सी मजबूती इसके सिराओं में मिल जाए, ताकि यह एक साथ बंधे रहे और एक साइज में बने रहे। एक टूटे हुए स्टैंड को मैं इसके अंदर डाल रही हूँ, बीच में ले जा कर के टिका दूंगी, ताकि इस स्टैंड की वजह से थोड़ा सा यह सूप का प्लांटर गोलाई में आ जाए और दिखने में अच्छा लगे। अब लेती हूँ मैं पुराने कपड़े का टुकड़ा और इसको सूप के किनारों पर बस इस तरीके से ढकते जाती हूँ, ताकि थोड़ा सा बॉर्डर सा लुक आ जाए और दिखने में अच्छा लगे। इससे ग्रोसरी बैग के मटमैले हिस्से भी ढक जाएंगे और यह दिखने में भी अच्छा लगेगा। एक पतले कपड़े का टुकड़ा लेती हूँ, इसके विपरीत रंग का लेती हूँ, जैसे कि वो पिंक है तो फिर येलो कपड़े से इसे बांध देती हूँ और बचे हुए कपड़े के भाग को थोड़ा सा टक कर देती हूँ ताकि इससे फ्लावर का लुक क्रिएट हो सके और दिखने में अच्छा लगे। इस पर और भी ज़्यादा क्रिएटिविटी हो सकती है, लेकिन मेरे पास समय का अभाव है, इसलिए मैं जल्दबाजी में ये सारे प्लांटर बना रही हूँ। अब थोड़े से बचे हुए नेल पॉलिश से मैं रफ एंड टफ तरीके से जैसे तैसे बस थोड़ा थोड़ा डिजाइन बनाते जा रही हूँ, ज़्यादा कुछ नहीं कर रही हूँ। पेंट ब्रश अभी मैं इस्तेमाल इसमें नहीं कर रही हूँ, बस फेंकने वाली चीज़ों का ही उपयोग कर रही हूँ। तो नीचे भी थोड़े बहुत फूल पत्ती बना देती हूँ। अब ग्रीन कलर के नेल पॉलिश से भी थोड़ा सा इस पर फूल पत्ती बना दी हूँ, तो तैयार हो चुका है प्लांटर। अब मैं करती हूँ dhanvarsha potli, जो कि दीपावली में इस्तेमाल में लाए जाते हैं और इसे तिजोरियों में रखा जाता है। अगले साल यह बस बेकार ही पड़े रहते हैं। तो बहुत सारे धन पोटली के जो ये पोटलियाँ होती हैं मेरे पास पड़े हुए थे और प्लास्टिक के बोतल वगैरह भी थे, तो मैं बोतल ले ली हूँ। अब करना क्या है कि इन पोटलियों में जो बोतल अच्छे तरीके से आ जाती हैं उन बोतल को इसके अंदर डाल देना है। जितनी लंबाई पोटलियों की होती है उतनी लंबाई तक ही बोतल को हमें रखना है। बाकी बचे हिस्से को मैं काट दूंगी। जो बोतल आराम से इस पोटलियों में आ जाए, जो एकदम फिट हो, उसी को डालें। ये छोटा सा बोतल पोटली में ढीला ढीला सा लग रहा था, तो फिर से इसमें मैं सोडा वगैरह का जो बोतल होता है, पानी का बोतल होता है, उसका प्रयोग कर सकते हैं। मैं इसमें सोडा का बोतल लगा कर देखी, अच्छे तरीके से फिट हो चुका है। बाकी हिस्से को मैं काट देती हूँ। तो काटने के बाद ऊपरी हिस्से को बर्बाद नहीं करना है। यह पोटली पानी की वजह से जब भी मैं प्लांट लगाऊंगी, पानी डालूंगी तो भींगे ना, इसलिए यह उपाय है कि जो बाकी बचे हुए हिस्सा है उसे भी इस बोतल में मैं अंदर तक डाल देती हूँ, ताकि जो एक्स्ट्रा पानी है बोतल में, जो ये कैप के जगह पर छेद होता है, उससे एक्स्ट्रा पानी रिस करके अंदर जो प्लास्टिक के बोतल है, जो कटा हुआ पहला भाग है, उसमें जमा रहे, पोटलियों में पानी नहीं लगे। तो इस छेद से एक्स्ट्रा पानी रिस करके पहले वाले भाग में जमा हो जाएंगे। जो पहले मैं इसमें बोतल का हिस्सा डाली हूँ उसमें जमा रहेंगे। इससे पोटलियाँ भींगेगी नहीं और थोड़ा सा यह प्लांटर टिकाऊ हो जाएगा। दूसरे बोतल को भी मैं काट ली हूँ और इसके कैप में आप छेद कर सकते हैं या कैप को खोल भी सकते हैं। उसके स्थान पर आप अंदर से बजरी डाल दें, जिससे कि पानी रिस करके नीचे वाले भाग में जमा होते रहे। इससे क्या होता है कि एक तो आपका प्लांटर भी खराब नहीं होगा, दूसरा इससे पानी जल्दी नहीं सूखेगा इस प्लांटर से, और जो पानी नीचे जमा होगा पौधे के रूट्स वो पानी एब्जॉर्ब करके ज़्यादा दिनों तक रह सकते हैं। जल्दी जल्दी इसमें पानी डालने की आवश्यकता नहीं है। अब करती हूँ तीसरे प्लांटर को बनाने की तैयारी। बोतल के आधे कटे हुए हिस्से को लेती हूँ, इसके किनारों में लगाती हूँ थोड़ा सा गोंद और इस पर लगाते जाती हूँ पिस्ता के छिलके को। जो पिस्ता हम खाते हैं छिलके को फेंक देते हैं, अखरोट खाते हैं छिलके को फेंक देते हैं, तो फेंकने लायक सच मानिए कोई चीज़ नहीं है। गोंद से साट देने के बाद छिलकों को थोड़ा सा सरफेस एक जैसा करने के लिए टेबल पर हल्का सा घिस देती हूँ और इसे रखती हूँ किनारे पर ताकि गोंद सूख जाए। अब लेती हूँ नारियल का ऊपरी छिलका और इसमें भी पिस्ता के इस छिलके को साटते जाती हूँ गोंद लगा करके, जिससे कि इसका भी लुक थोड़ा सा अच्छा आ जाए। इसे सूखने के लिए कुछ देर के लिए मैं छोड़ दूंगी। करती हूँ चौथे प्लांटर को बनाने की तैयारी। पड़े हुए बेकार में मेरे पास ऊन थे तो तीन चार टुकड़े ऊन का मैं ले ली हूँ। एक जैसे साइज में उनके तीन टुकड़ों को मिला ली हूँ ताकि प्लांटर को अगर मैं हैंगिंग करूँ तो उसका ये धागा मजबूत हो और हैंगिंग किए गए प्लांटर टूट करके नीचे ना गिरे। अब मैं इसमें थोड़ा सा देखिए इस तरीके से आपको गांठ जैसा बनाना है और जैसे आप रस्सी वगैरह को बांधते हैं उसी तरीके से बांधने जैसा करके बीच में नारियल के छिलके को रख लेती हूँ, थोड़ा सा एडजस्ट करते हुए ताकि यह अच्छे तरीके से हैंग हो सके। धागे को पकड़ करके एक समान करती हूँ। देखिए यह तैयार हो चुका है। पुरानी चूड़ी लेती हूँ, बेकार में पड़े हुए चूड़ी तो हमारे घर में होते ही हैं। इस पर भी गांठ लगाती हूँ, तीन आ, मैं गांठ लगाती हूँ, ते थोड़ा सा बैलेंस करते जाती हूँ। जब यह बैलेंस हो जाता है तो एक जगह गांठ लगा करके छोड़ देना है। इसमें मैं डाल करके देखती हूँ नारियल के एक बड़े से इस छिलके को कि यह हैंग हो पाता है या नहीं। जब मैं श्योर हो जाती हूँ कि चलो यह हैंग हो चुका है तो नीचे वाले प्लांटर से ऊपर वाले को बांध देती हूँ। तैयार हो चुका है धनपोटली से बना हुआ प्लांटर, नारियल के छिलके से बना हुआ प्लांटर और सूप से बना हुआ प्लांटर, साथ ही बोतल से बना हुआ प्लांटर। अब करती हूँ इसमें प्लांट लगाने की तैयारी। लेकिन एक प्लांटर अभी अधूरा था तो थोड़ा सा इस पर डेकोर करना अभी बाकी है। मैं इसे डेकोर कर लेती हूँ, उसके बाद मैं प्लांट लगाऊंगी। इस प्लांटर को मैं इस तरीके से बनाई हूँ ताकि मैं इसका उपयोग या इसकी सजावट दो तरीकों से कर सकूँ। आइसक्रीम के जो डब्बे होते हैं ना, उसके ऊपर चिपका दी हूँ आधे कटे हुए बोतल को, जिससे कि थोड़ा सा लुक लैंप जैसा इसका आ जाएगा, ढक्कन लैंप का ढक्कन बन जाएगा। इसकी थोड़ी सी पेंटिंग वेंटिंग कर लेती हूँ। यह पेंटिंग मैं नेल पॉलिश से ही कर रही हूँ। जो फालतू के नेल पॉलिश होते हैं सारा खंगाल करके एक बर्तन में रख ली हूँ और उसी की सहायता से इसे कलर कर दे रही हूँ। देखिए थोड़ा सा रंग देने के बाद क्या होता है कि लुक अच्छा लगता है और इसे एक तरफ रख दी हूँ सूखने के लिए। अब लेती हूँ एक बेकार पड़े हुए तख्त। पुराने प्लाजो में जो पैकेट बने होते हैं उसी को काट करके ली हूँ। सिए हुए रहते हैं, सीने की आवश्यकता नहीं है। दो भागों में मैं इसे काट ली हूँ, दोनों भाग को तख्त के दोनों सिराओं पर लगा दूंगी। तो तख्त के दूसरे तरफ भी मैं कपड़े को लगा दी हूँ। लंबा सा कपड़ा लेती हूँ, अगर कपड़ा थोड़ा सा छोटा आपको लगे तो दो कपड़ों को मिला करके ज्वाइंट कर सकते हैं। कपड़े को मैं रस्सी जैसा थोड़ा सा ऐंठन देने के लिए हल्का सा इस तरीके से लपेटते हुए घुमा रही हूँ ताकि रस्सी जैसा हो जाए, थोड़ा सा अलग-अलग ना रहे। तो देखिए बन करके तैयार हो चुका है रस्सी कपड़े की। अब मैं यहाँ पर जो कपड़ा लगाई हूँ सिरा पर, तो इससे बांध देती हूँ, दो तीन गांठ अच्छे तरीके से लगा देती हूँ। अगर आपको कपड़ा थोड़ा सा मजबूत कम लग रहा हो तो आप दूसरे रस्सी को इसमें बांध सकते हैं। तो इस कपड़े के बने हुए रस्सी को मैं तख्त के दोनों तरफ के कपड़े में बांध देती हूँ। तख्त को देखिए होल्ड कर रहा है और इस पर हम रख सकते हैं अपने प्लांटर। जो भी प्लांटर मैं छोटे-छोटे से बनाई हूँ ना, वही रख सकती हूँ। ज़्यादा बड़े प्लांटर इस पर नहीं रखें और छोटे-छोटे प्लांटर या डेकोर के आइटम ही गार्डन में इस तरीके से बना करके आप रखें। अगर आपको रस्सी मजबूत नहीं लग रही हो तो आप थोड़ा सा मजबूत रस्सी का प्रयोग कर सकते हैं। अब मैं कर रही हूँ प्लांट लगाने की तैयारी। इन छोटे-छोटे बोतल में मैं अब मिट्टी डाल रही हूँ। बस किसी भी ग्रोसरी बैग या किसी भी या पेपर की सहायता से आप मिट्टी डालें छोटे-छोटे प्लांटर में, अच्छे तरीके से मिट्टियाँ उसमें आ जाएंगी। ज़्यादा मेहनत मशक्क़त की आवश्यकता नहीं होती है। तो अब डाल रही हूँ इन सारे प्लांटर में पानी। भरपूर मात्रा में पहली दफ़ा पानी डालें ताकि मिट्टियाँ ऊपर से लेकर नीचे तक अच्छे तरीके से भीग जाए। तो जेड प्लांट की कुछ कटिंग को मैं काट लेती हूँ और बेचारा जेड प्लांट ही ऐसा प्लांट है जो कि छोटे-छोटे गमले में भी अच्छे तरीके से ग्रो होता है, दिखने में खूबसूरत लगता है। एक प्लांटर में मैं लगाई हूँ एलोवेरा के छोटे से प्लांट। देखिए मैं प्लांट लगा करके तैयार कर दी हूँ इन dhanvarsha की पोटलियों में। दो में मैं लगाई हूँ जेड प्लांट और एक में एलोवेरा। इस प्लांटर की निचली सतह मैं दिखा रही हूँ आपको, क्योंकि मैं भरपूर मात्रा में पानी डाली हूँ फिर भी इसका निचला सतह नहीं भीगा है, क्योंकि मैं डबल बोतल का इस्तेमाल की हूँ। पानी रिस करके दूसरे वाले बोतल में जमा है, इसलिए यह नहीं भीगा है। इसमें लगा देती हूँ छोटे से एलोवेरा के प्लांट। अब बहुत ही खूबसूरत लगता है। मैं छोटे-छोटे एलोवेरा के प्लांट लगे हुए इसमें डाल देती हूँ पानी। हैंगिंग प्लांटर है तो मैं इसको हैंग कर देती हूँ। बुद्ध भगवान के लिए जो मैं कॉटेज बना करके तैयार की हूँ उसमें एक बांस का थोड़ा सा डंडी सा निकला हुआ है, उसी में मैं इसे हैंग कर दी हूँ। आप कहीं भी इसे लटका सकते हैं, अच्छा लगता है दिखने में। इसके ऊपरी भाग में मैं शंख रख दी हूँ। आप चाहे तो छोटे-छोटे प्लांटर इसके ऊपरी भाग में भी रख सकते हैं। नीचे के भाग में प्लांट लगा हुआ है, ऊपर शंख में रख दी हूँ। दीवार में मुझे एक कील नजर आ जाती है, इसी में मैं तख्त को टांग देती हूँ जिस पर मैं रखने वाली हूँ छोटे-छोटे बने हुए प्लांटर को। बीच में थोड़ा सा खाली जगह है, इसको फिल करने के लिए मैं एक प्लांटर जो बनाई हूँ जिसका लुक थोड़ा सा लैंप जैसा लगने वाला है, उसी को रखूंगी। इसके लिए मैं लेती हूँ एक लाख की जो चूड़ियाँ होती हैं उसके अंदर तार का प्रयोग हुआ रहता है, उस तार को मैं निकाल लेती हूँ, को काट लेती हूँ। यह मेटल का होता है, जैसे मन वैसे आप इसे घुमा सकते हैं। इसलिए मैं इसके निचले भाग पर कुछ इस तरीके से, ताकि जो लैंप के स्विच होते हैं जिससे कि बत्ती उसकी ऊपर और नीचे होती थी, उसका थोड़ा सा इसमें फीलिंग सा आ रहा है कि लैंप जैसा कुछ लग रहा है दिखने में। अगर इसे और डेकोर करूँ तो यह और खूबसूरत लगने वाला है, लेकिन समय अभाव के कारण सिंपल तरीके से वैसा ही कर रही हूँ। दो तरीके से इस्तेमाल कर सकते हैं, प्लांटर के रूप में और लैंप के रूप में। तो इसके ऊपर मैं लगा दी हूँ जेड प्लांट को, कितना खूबसूरत लग रहा है यह प्लांटर। अब लगाऊंगी सूप से बने हुए प्लांटर में प्लांट। तो सबसे पहले मैं डालती हूँ इसमें ढेर सारे गार्डन के सूखे हुए कचरे। मेरे पास सदाबहार का प्लांट है और इसके रूट बॉन्ड तो हैं ही, इसकी मिट्टियाँ को, इसके रूट को बिना डैमेज किए हुए मैं इस प्लांटर में डाल दी हूँ। और अब इसमें डालती हूँ मैं ढेर सारी मिट्टी। मिट्टी डालने के बाद इसे अच्छे तरीके से दबाती हूँ। फिर भरपूर मात्रा में इसमें पानी डालना है ताकि ऊपर से लेकर नीचे तक अच्छे तरीके से हर लेयर भीग जाए। और लैंप जैसा जो लुक दे रहा है प्लांटर, उसको मैं रख दी हूँ तख्त पर। देखिए कितना खूबसूरत लग रहा है दिखने में। फालतू के कचरे से बना हुआ यह सामान है। क्या आपको कहीं से लग रहा है कि यह कचरा है? कहीं से भी? सूप से बने हुए प्लांटर को मैं यहाँ पर रख दी हूँ। अच्छा लुक आ रहा है इसका। बहुत सारे सूप अगर आपके पास हों तो इससे आप प्लांटर इस तरीके से बना सकते हैं और ढेर सारे पौधे को लगा सकते हैं। दिखने में खूबसूरत तो लगते ही हैं। टेरेस पर gardening करने के लिए बहुत ही बेहतरीन सा उपाय है। हल्के प्लांटर हैं ये। मैं आपको हटा करके दिखा रही हूँ। देखिए बिना किसी सहारे के अच्छे तरीके से स्टैंड भी हो रहा है, बहुत ही खूबसूरत भी लग रहा है दिखने में। तो आप भी इस तरीके से बना करके तैयार कर सकते हैं प्लांटर को बिना किसी खर्चे से। जीरो ऑफ कॉस्ट प्लांटर बना करके तैयार कर सकते हैं इन कचरों से। देखिए कितने खूबसूरत लग रहे हैं ये सारे प्लांटर। मैं बीच में एक प्लास्टिक के बोतल से बने हुए प्लांटर को भी रख दी हूँ। यहाँ पर जितने भी आइटम आपको दिखाई दे रहे होंगे, चाहे बुद्ध भगवान है, फाउंटेन है, बोतल के ये सारे आइटम सभी kabad se jugaad के तरीके से ही मैं बनाई हूँ और ढेर सारे कचरों का इस्तेमाल करती हूँ, ढेर सारे बेकार सामानों का इस्तेमाल करती हूँ अपने टेरेस गार्डन में और सजाती हूँ अपनी खूबसूरत हरी भरी बगिया को। ये जो पालक के आप हरे भरे साग देख रहे हैं, इसे मैं उगाए हूँ गार्डन वेस्ट और किचन वेस्ट के ऊपर। मैं इस वीडियो का लिंक अपने डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, आप चाहें तो वहां से वीडियो को देख सकते हैं। बागवानी हमें बहुत ही ज़्यादा सुकून देती है, शांति देती है, खुशी देती है। तो बागवानी हमें करना ही चाहिए, दो पौधे ही, चार पौधे ही रखना ही चाहिए। जब कोई बात बिगड़ जाए, जब कोई मुश्किल पड़ जाए, तुम देना साथ मेरा ओ हमनवा। न कोई था न कोई है जिंदगी में तुम्हारे सिवा, तुम देना साथ मेरा ओ हमनवा। अगर मेरे वीडियो आपको पसंद आए हों, जरा सा भी अच्छा लगा हो तो मेरा साथ देने के लिए, सपोर्ट करने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।